हेलो दोस्तों, कैसे हो आप दोस्तों? आज आपको हम बताने वाले, अगर आप pf withdrawal करते हो, अगर आपने pf withdrawal अभी तक नहीं किया है और आप करने वाले हो, तो आप इनलेस ऑप्शन का चयन करके आप pf withdrawal कर सकते हो, क्योंकि इसका आप एक महीने के बाद दूसरे महीने में, हर महीने के बाद निकाल सकते हो pf का। इसके अंदर EPFO यह सुविधा देता है, तो आप इनलेस ऑप्शन का चयन करके pf withdrawal कर सकते हो। तो मैं आपको बताऊंगा कुछ इस प्रकार का वह ऑप्शन आता है। आप जब pf का सेलेक्ट एडवांस पारे में आप सेलेक्ट करते हो ऑप्शन को, तो उसमें पारे में यह आता है, तो इनलेस ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। इस ऑप्शन का चयन करके आप pf withdrawal फॉर्म भर सकते हो। इस अगर आप इस ऑप्शन का चयन करते हो तो आपका फॉर्म कभी भी रिजेक्ट नहीं होगा, आपका फॉर्म pf का पास होगा और आपका pf का पैसा आपके बैंक अकाउंट में जल्द से जल्द आ जाएगा। तो हम आपको इस वीडियो में सब कुछ बारीकी से बताएंगे, आपको क्लियर करेंगे एक एक पॉइंट कैसे आपको pf का फॉर्म भरना है इनलेस ऑप्शन से। तो वीडियो के अंत तक आप पूरा बने रहिए, वीडियो स्किप ना करिए, तभी आपको पूरा प्रोसेस समझ में आएगा।
दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर जानकारी वाला वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके।
आपको सबसे पहले गूगल पर क्लिक कर देना है। गूगल पर जब आप क्लिक करोगे तो उसके बाद में आपको यहाँ पर जो सर्च बार दिखता है, इस सर्च बार में आपको टाइप कर देना है EPFO। मैं यहाँ पर कर पी भी कर दिया, तो क्या रिजल्ट आता है मैं आपको दिखा देता हूँ। अब आपको यहाँ पर दिख रहा होगा यूएएन, मैं आपको कोशिश कर रहा हूँ यहाँ से दिखाने की यूएएन, तो आपको स्क्रॉल कर लेना है थोड़ा सा इसको, और यहाँ पर दिख रहा होगा यूएएन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इसका कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ जाता है। अब आपको मैं दिख रहा है यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है और आपको यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक कर दोगे तो डेस्कटॉप साइट मोड आपको दिखेगा। तो आपको इस डेस्कटॉप साइट मोड पर यहाँ पर जैसे आप इस टॉप पर क्लिक करते हो तो आपके सामने इसका इंटरफेस कुछ ओपन हो जाए। अब अभी एरर नहीं आएगा, जो आप pf का काम करोगे वह आराम से होगा, फोल्डर ओपन होंगे। इसको डेस्कटॉप मोड में जरूर कर लेना है आपको साइट को। और आपको यहाँ पर दिख रहा होगा अब यूएएन और पासवर्ड वाले ऑप्शन, तो आपको अपना यूएएन नंबर यहाँ पर डाल देना। मैं कोशिश कर रहा हूँ आपको यहाँ से दिखाने की, और आपको पासवर्ड डालना है यहाँ पर, और ये कैप्चा है आपको यहाँ पर डाल देना है और साइन इन पर क्लिक कर देना है। मैं यहाँ पर ये यूएन और पासवर्ड डाल के साइन इन करके आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। आप जैसे ही साइन इन कर लोगे तो आपके सामने यहाँ पर कुछ एक बैनर आ जाएगा, तो आपको इस बैनर को क्रॉस का निशान होता है यहाँ पर कोने में, इससे हटा देना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, मैं कोशिश कर रहा हूँ आपको यहाँ से दिखाने की ऑनलाइन सर्विसेज ऑप्शन। तो हमको यहाँ से इनलेस ऑप्शन से हम हमारा pf का जो फॉर्म है उसको भरेंगे pf निकालने के लिए, pf withdrawal के लिए। तो ऑनलाइन सर्विसेज पर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ। क्लेम फॉर्म इकतीस उन्नीस टेन सी टेन डी आपको दिख रहा होगा, तो आपको इस फर्स्ट ऑप्शन पर यहाँ पर ही क्लिक कर देना है। आपको समझ में आ रहा होगा क्लेम वाले ऑप्शन पर। तो मैं यहाँ से क्लेम वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दिया है।
अब आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, कोशिश कर रहा हूँ मैं दिखाने की, जब ये ओपन कर लोगे तो आपके सामने क्लेम का फॉर्म कुछ इस प्रकार से आ जाता है। तो आपको अपना बैंक अकाउंट नंबर डालना है। यहाँ पर मैं कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ पर एक बॉक्स होता है छोटा सा, एंटर बैंक अकाउंट नंबर इसमें लिखा हुआ है, तो आपको यहाँ पर डाल के वेरीफाई ऑप्शन एक और दिख रहा है ब्लू कलर में, आपको यहाँ पर वेरीफाई ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक कर देना है। मैं इसको आपको जूम करके थोड़ा दिखाता हूँ ताकि आपको ये सही समझ में आए। अब आप यहाँ देख सकते हैं, आपको सही समझ में आ रहा होगा। आपको यहाँ पर इसमें अपना एंटर बैंक अकाउंट नंबर डाल देना, चाहे वो बारह डिजिट का हो, तेरह डिजिट का हो या सोलह डिजिट का हो, पूरा का पूरा आपको डाल देना है। और वेरीफाई जो ब्लू कलर में है इस पर आपको क्लिक कर देना है। और अब आप यहाँ देख सकते हो ये बोल रहा है येस और नो, तो आपको यहाँ से येस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ से कर देता हूँ। अब आपको मैं कोशिश रहा हूँ यहाँ से दिखाने की, तो अब आप जैसे ही इसको डाल दोगे तो आपका ऑटोमेटिकली वेरीफाई कराइए। और अब आपको प्रोसेस फॉर ऑनलाइन क्लेम, यहाँ से एक फॉर्म खुलेगा जिसको आपको भरना है pf निकालने के लिए। मैं बता रहा हूँ आपको इलनेस ऑप्शन से कैसे pf निकालते हैं। इलनेस ऑप्शन एक बीमारी का ऑप्शन होता है, इसको आप एक महीने में, एक महीने छोड़कर एक महीने में भर सकते हो, तो मतलब एक महीने बाद आप भर सकते हो और आपको pf का पैसा मिल जाएगा आपको। यह फॉर्म ज़्यादातर सेटल्ड होता है, बहुत कम चांस होता है जो रिजेक्ट होता है, तो इसको हम मैं बता रहा हूँ आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। अब आपके सामने ये फॉर्म कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। इसको मैं आपको बता रहा हूँ, आपको थोड़ा जूम करके दिखाया ताकि यह आप सही तरीके से समझ सको। अब आपको यहाँ फर्स्ट ऑप्शन देता है क्लेम करने के लिए, आई वेंट अप्लाई फॉर, तो आपको इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। मैं आपको जो दिखा रहा हूँ यहाँ पर एक छोटा सा डॉट होता है त्रिभुज का, इस पर क्लिक कर देना है। और ये यहाँ से बोल रहा है आप pf एडवांस निकाल रहे हो, तो यहाँ पर हमारा pf एडवांस का ही ऑप्शन आ रहा है और यही फॉर्म खुल रहा है, तो मैं इस ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक करूंगा। जैसे ही आप pf एडवांस फॉर्म इकतीस का ओपन कर देता हूँ यहाँ पर, तो आपके सामने ये प्रॉपर फॉर्म खुल गया है। अब इसको भरना है, बहुत सरल तरीका होता है इसको भरने का। यह बहुत लोगों से भरा नहीं जाता है, pf एडवांस का पैसा जब निकालते हैं ये फॉर्म भरा नहीं जाता है, बहुत सरल प्रोसेस है। आ, अगर आप ये वीडियो वो आराम से देखोगे सही तरीके से तो आपको ये बिल्कुल समझ में आएगा और आप भी अपने मोबाइल से ये सब कुछ काम कर सकते हो, क्योंकि ये मोबाइल से ही मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ और मोबाइल से ही ये इसको अपलोड मैं करूँगा, तो आपको समझ में आ रहा होगा। एक एक मैं पॉइंट बता रहा हूँ, आपको सही तरीके से ध्यान देना है और आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अगर कोई दिक्कत आती है फॉर्म भरते समय तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं एक एक पॉइंट आपको समझा दूंगा। अब यह जो भरना है इसको मैं जूम करूंगा फॉर्म को ताकि आपको ये सही तरीके से समझ में आए और आप भर सको इसको।
यहाँ से यह बोल रहा है, मैं कोशिश कर रहा हूँ आपको यहाँ से दिखाने की, सेलेक्ट सर्विस, इस त्रिभुज का छोटा सा आपको दिख रहा होगा सेलेक्ट सर्विस, तो इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ से आप सर्विस की जो आईडी होती है उसको सेलेक्ट कर पाओगे, जिससे आपको pf का एडवांस का पैसा निकालना है। आपकी एक आईडी हो, दो आईडी हो, जिस आईडी आपकी है नई, ज़्यादातर नई आईडी में pf एडवांस का निकालने का ऑप्शन होता है, तो आपको यहाँ से चुन लेना है। तो मैं यहाँ से आईडी चुन लेता हूँ और जैसे ही मैंने यहाँ पर क्लिक किया है, जैसे ही मैंने यहाँ पर क्लिक किया है, आप यहाँ देख सकते हो यह जो आईडी है यह एक ही आईडी यहाँ पर शो हो रही है। तो मैं यहाँ पर गोले सा है आपको दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करता हूँ और इसको मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ। सर्विस ऑप्शन मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है आईडी, और अब आपको यहाँ नीचे जस्ट दिया सेलेक्ट एडवांस पारा, एडवांस पारा से पैसा निकालना है उसका ऑप्शन होता है। तो हम यहाँ से इनलेस ऑप्शन का चयन करेंगे। इनलेस एक ऑप्शन होता है बीमारी का, तो उससे आपका pf आराम से निकल जाता है और आपको किसी प्रकार कोई दिक्कत नहीं आती है। तो आपको यहाँ से मैं सेलेक्ट करके उसको दिखा देता हूँ। तो इस पर आपको क्लिक करते ही आपको सेलेक्ट पारे में कुछ ऑप्शन इस प्रकार से आ जाते हैं। तो यहाँ पर जो आपको ब्लैक कलर में जो नजर आ रहा है इससे आप pf का पैसा निकाल सकते हो। तो आपको यहाँ पर जो इनलेस ऑप्शन दिख रहा है, आपको इस इनलेस ऑप्शन से इसको निकाल लेना है अपना pf का फॉर्म, आपको समझ में आ रहा होगा, आपको मतलब सेलेक्ट कर लेना है। तो आपको मैं बता रहा हूँ, मैंने यहाँ पर इनलेस ऑप्शन चुन लिया है और अब यहाँ पर अमाउंट है जो मैं आपको कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ से आपको अमाउंट अपना डाल देना है। जो आपको आपको निकालना है वह आपको यहाँ पर डाल देना है, आपको यहाँ पर लिख देना है अपना जो भी अमाउंट आपको चाहिए वह आपको यहाँ पर डाल देना है। तो मैं आपको यहाँ से डाल के दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैंने क्लिक कर दिया है। अब मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ, आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ पर मैंने अमाउंट भी डाल दिया। आप कोशिश कर, करोगे तो आपको, सॉरी, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, यहाँ पर आठ हज़ार का अमाउंट मैंने डाल दिया है। आपको अमाउंट जरूर डाल देना, नहीं तो आपका ये सेलेक्ट नहीं होगा। और आपको अब एड्रेस का ऑप्शन दिख रहा है, आपको यहाँ पर एड्रेस अपना डाल देना है। जो भी आपका आधार कार्ड में एड्रेस है वह आपको यहाँ डाल देना है। आपको कम से कम एड्रेस डालना है, तो यहाँ पर आपको कम से कम जो एड्रेस है वह डालना है। आधार कार्ड में से कुछ कुछ वर्ड ले लेने हैं और आपको यहाँ पर उसका जो डिस्ट्रिक्ट है वह भी लिख देना है लास्ट में। अब आपको यहाँ पर दिख रहा होगा सेलेक्ट स्टेट, तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट स्टेट ऑप्शन दिख रहा है, इसके त्रिभुज पर यहाँ पर छोटा सा है, इस पर क्लिक कर देना है। तो आपका जो भी आपका राज्य है वह सेलेक्ट आपको कर लेना है। उसके बाद में आप यहाँ जस्ट नीचे इसके देखोगे तो आपको यहाँ दिखेगा सेलेक्ट डिस्ट्रिक्ट, तो आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है मतलब कि आपका जो सिटी है वह आपको डाल देना है। डिस्ट्रिक्ट जिला जो होता है वह आपको यहाँ डाल देना है। तो इस ऑप्शन पर, और उसके बाद में जस्ट आपको यहाँ दिखेगा सिटी, जो भी आपका सिटी लगता है वह आपको यहाँ पर डाल देना है। आपका जो भी जिला है वह डाल देना है। दोनों का आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद में आपको यहाँ दिखेगा नीचे का ऑप्शन सिक्स डिजिट भी बोलेगा पिन कोड, तो आपका जो भारतीय डाकघर का जो पिन कोड नंबर लगता है आपका सिक्स डिजिट का जो है आपके जिले के अनुसार होता है वह, तो वह आपको पूछ लेना है डाकघर से जाकर, तो वह आपको यहाँ पर डाल देना है। अगर आपको पता है तो अच्छा ही है, नहीं पता है तो आपको अपने भारतीय डाकघर पर जाकर वह यहाँ से पूछ सकते हो कि यहाँ का डिस्ट्रिक्ट का जो वो जो पिन कोड होता है वह क्या है। तो आपको यहाँ से इसको डाल देना सिक्स डिजिट का पिन कोड। अब आपको यहाँ पर ऑप्शन दिख रहा होगा चूज फाइल, तो आपको चूज फाइल से आपको अपना जो पासबुक है उसका फोटो आपको लगाना है और वह आपका जो पासबुक है उसका फोटो का जो साइज है 100 केबी से मैक्सिमम 500 केबी में होना चाहिए। आपको यहाँ पर एक गाइडलाइन दी गई है, इसको जरूर आपको पढ़ लेना है। यहाँ पर आप देख लेना, अगर आप गलत डालते हो तो यह ऑटोमेटिकली यहाँ पर नीचे की तरफ आपको यहाँ पर नजर आएगा, कुछ इस प्रकार से यहाँ पर लिखा आ जाएगा कि आपका यह जेपीजी और आपका जेपीईजी में होना चाहिए, 100 केबी से मैक्सिमम 500 केबी में होना चाहिए। तो आपको समझ में आ रहा होगा मैं कि आपको क्या बता रहा हूँ। तो आपको वह साइज आपको डाल देना फोटो का खींच के डायरेक्ट। आपका साइज केबी में होना चाहिए, आपका एमबी में नहीं चाहिए, आपका साइज जो केबी में होना चाहिए। तो मैं यहाँ से चूज फाइल पर क्लिक करके उसको सेलेक्ट करके दिखा देता हूँ। हमारा फॉर्म यहाँ से भर चुका है, लेकिन आपको जो नीचे का प्रोसेस वह बता रहा हूँ मैं। आपका यहाँ से आप व्यू ऑप्शन से अपना पासबुक पर क्लिक करके देख सकते हो कि आपका पासबुक कैसा है। उसके बाद एक क्लोज का ऑप्शन आता है, उसको दबा के आप उसको हटा देना। अब आपका जो नीचे का प्रोसेस है वह मैं आपको बता रहा हूँ। आपका जो यह फॉर्म है आपको यहाँ दिख रहा होगा कुछ इस प्रकार से नीचे की तरफ का ऑप्शन दिखेगा। तो अब आपको यहाँ पर एक छोटा सा चौकर दिख रहा होगा, मैं कोशिश कर रहा हूँ आपको यहाँ से दिखाने की। इस क्रॉस पर आपको यहाँ चौकर जो आपको दिख रहा है इस पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। मैं कोशिश कर रहा हूँ आपको यहाँ से दिखाने की, इस चौकोर पर क्लिक कर देना है। जैसे मैं यहाँ पर चौकर पर क्लिक करता हूँ तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा चौकर पर क्लिक करते के साथ यहाँ पर एक ऑप्शन खुल गया है, get Aadhaar OTP, not OTP will be send to mobile number state will U I D Aadhaar card. मतलब कि जो आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक है उसके ऊपर ओटीपी अब आएगा। तो आपको इस get Aadhaar OTP blue colour का जो आपको दिख रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है।
अब आपको यहाँ पर नजर आ रहा होगा successfully OTP has been sent your mobile number इधर आपको भेज दिया गया है। यह हमको थोड़ा धुंधला इसलिए करना पड़ा है क्योंकि मोबाइल की एक जो निजी पहचान है वह छुपाई जाती है। तो आप यहाँ देख सकते हो, आपको यहाँ दिख रहा होगा। उसके बाद आपको वह एंटर ओटीपी का एक ऑप्शन होता है, वहां पर आपको यह डाल देना। हम इस तीर के निशान से भी आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं, तो वह आपको यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद जो नीचे आपको दिख रहा होगा वैलिडेट ओटीपी, आपको इस पर ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक कर दोगे तो आपका pf का फॉर्म भर जाएगा, कंप्लीट भर जाएगा और आपका pf का पैसा कुछ दिनों में आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। तो आशा करता हूं दोस्तों यह वीडियो आपको समझ में भी आया होगा और पसंद भी आया होगा। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करें, आगे शेयर करें और pf से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।